जब पूरा देश लालू प्रसाद यादव के सलामती की दुआ कर रहा था, तब लालू प्रसाद यादव अपने परिवार वालों को ऐसे हाथ उठाकर कह रहे थे कि चिंता के कोनो बात नहीं है, दो तीन घंटा में हम लौट के आवतानी। उसके बाद लालू प्रसाद यादव कहते हैं कि दो हज़ार चौदह में बंबई में हार्ट के जो ऑपरेशन भई रहे ओइमे छः सात घंटा लागल, ओइमे का भइल, जब ओइमे कुछ ना भइल त एहू में कुछ ना होई, हम जल्दिए तरह लोग के लगे लौट आए। और उसके बाद लालू परिवार ऑपरेशन थिएटर के बाहर, आपने फिल्मों में देखा होगा जो बत्ती बरती है जब ऑपरेशन चालू होता है और जैसे ही ऑपरेशन खत्म होता है वो बत्ती बुझ जाती है। सारे परिवार वाले एक साथ ऑपरेशन थिएटर के गेट पर दौड़कर जाते हैं इस आस में कि उनका पेशेंट ठीक है कि नहीं। वैसा ही पूरा लालू परिवार पांच छह घंटे के लिए कल सिंगापुर में एकदम सहम सा गया था। ऑपरेशन थिएटर के बाहर जो बल्ब लगा था जब वो जला होगा तब हम समझ सकते हैं कि राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, मीसा भारती के मन में क्या चल रहा होगा। और जैसे ही वो बत्ती बुझी होगी तब भी हम महसूस कर सकते हैं कि एक परिवार को उसको क्या लग रहा होगा कि उसका एक मुखिया ऑपरेशन थिएटर के भीतर है जो ये बोल कर गया है कि चिंता के कोनो बात नहीं है, दो तीन घंटा में हम चल ही आए। और उसके बाद लालू यादव कहते हैं कि बंबई में जो ऑपरेशन भई रहे हार्ट के चार पाँच छः घंटा लागल रहे, जब ओइमे कुछ ना भइल उ बढ़िया से हो गइल तो इहो बढ़िया से हो जाई आ हम ठीक ठाक तरीका से तारा लोगिन के लगे आ जाएम। लालू प्रसाद यादव के हिम्मत की बात कल से हो रही है। वैसे तो बात रोहिणी आचार्य पर भी हो रही है, होनी भी चाहिए, लेकिन लालू यादव जैसा आदमी शायद किसी ने नहीं देखा होगा। वो लालू यादव जो ऑपरेशन थिएटर के भीतर जाने से पहले अपने परिवार वालों को सांत्वना देते हैं, ढांढस बंधाते हैं और बताते हैं कि तू लोग चिंता मत करो, हम एकदम सुट सट से जाएब और सट से चल आएब। इसके मतलब ये होता है कि लालू यादव ने अपनी जिंदगी में इतनी परेशानियां देखी हैं कि ये परेशानी उनके सामने कुछ भी नहीं थी। लालू यादव का किडनी ट्रांसप्लांट हो गया है, वो और उनकी बेटी रोहिणी आचार्य आई सी यू में है, एकदम ठीक ठाक है। दो तीन दिन तक उनसे कोई मिल नहीं सकता है। किडनी ट्रांसप्लांट होने के बाद जो इन्फेक्शन होता है उसका खतरा बढ़ जाता है, इसीलिए वहां पर कोई भी बिना मास्क के नहीं जा सकता है। किसी को मिलना है तो बहुत दूर से मिलता है। और डॉक्टरों ने सलाह दिया है कि लालू यादव और रोहिणी आचार्य को अभी कुछ दिनों तक आप लोग उनसे नहीं मिलेंगे, दो तीन दिन कम से कम बहुत दूर से ही हाय हेलो करना है तो कर लीजिए। लेकिन जब लालू प्रसाद यादव की कहानियां निकलकर सामने आने लगी तो हमको लगा कि बताना चाहिए कि बिहार का आदमी जब सिंगापुर के ऑपरेशन थिएटर में घुस रहा था, किडनी ट्रांसप्लांट करवा रहा था और चौहत्तर पचहत्तर साल की उम्र में वो आदमी अपने परिवार को ये कह रहा था कि सुनो चिंता मत करिह, हम झट से जाएब आज झट से चल आएब। और उसके बाद लालू यादव की हिमाकत देखिए कि वो अपने परिवार वालों को उदाहरण देकर समझाने का प्रयास कर रहे थे कि उनको कुछ भी नहीं होगा।
लालू यादव बताते हैं कि बंबई में दो हज़ार चौदह में हार्ट के ऑपरेशन भई रहे तो छह सात घंटा लागल रहे, जब वो ऑपरेशन में कुछ ना भइल तो एहू ऑपरेशन में कुछ ना हुई। और उसके बाद मुस्कुराते लालू ऑपरेशन थिएटर में घुसते हैं और मुस्कुराते लालू जब ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकलकर हाथ हिलाते हैं और पूछते हैं कि सब ठीक मानू, उनका मतलब ये होता है कि रोहिणी का क्या हालचाल है। जब लालू यादव ऑपरेशन थिएटर से निकले और हाथ उठाए तब हम समझ सकते हैं कि उनके परिवार वालों को कितना अच्छा लगा होगा। वो शेर जिन्होंने कई ऐसी परेशानियों का सामना अकेले कर लिया, और जब सिंगापुर के ऑपरेशन थिएटर में लालू यादव का ऑपरेशन हो रहा होगा तो हमको लगता है कि उनके जिंदा रहने की जो जिद थी, उनका काम करने का जो जिद था, वो उनको इस मुकाम पर ले आया है कि वो सारे परेशानियों को पार करके एकदम सुरक्षित ऑपरेशन के बाद अपने परिवार के बीच लौट आए हैं। लालू प्रसाद यादव पर तमाम कवरेज हो रहे हैं। लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य के लिए तमाम आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि कैसे उस बेटी ने अपने पिता को नई जिंदगी दी। लेकिन लालू यादव की हिम्मत पर बात होनी जरूरी है। वो लालू यादव जो गोपालगंज के एक गांव से निकलकर बिहार के मुख्यमंत्री तक का सफर तय करते हैं, वो लालू यादव जिनकी किताब गोपालगंज से रायसीना में लिखी जाती है कि लालू यादव ने कभी सोचा नहीं था कि राजनीति करेंगे, चपरासी की नौकरी लग गई थी तो उनको लगा था कि जिंदगी सेट हो गया। और वो लालू यादव जो सिंगापुर में जाने से पहले ऑपरेशन थिएटर में अपने परिवार वालों को यह कहकर सांत्वना देते हैं कि बिल्कुल चिंता मत करिह लोग, हम दो तीन घंटा में चल आए। इतना विश्वास उस लालू प्रसाद यादव में था जिनको पता था कि हमको कुछ नहीं होगा, और आज वो लालू प्रसाद यादव एकदम से ठीक ठाक होकर आई सी यू में आराम कर रहे हैं। इन्फेक्शन का खतरा है तो ज्यादा कोई मिल नहीं सकता है, वरना जल्द से जल्द वो ठीक भी होंगे और बिहार लौट भी आएंगे। बाकी लालू प्रसाद यादव के सलामती की दुआ सारे लोग कर रहे थे। Twitter पर लालू यादव और रोहिणी आचार्य ट्रेंड भी हो रहे थे, लेकिन लालू यादव का ये हिम्मत कि तू चिंता मत करिए हम आ जाए, ये बताता है कि लालू यादव किस मिट्टी के बने हुए हैं। बाकी आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।